आप देखने इंटिलेक्ट्री इस और आज हम बात करने वाले है पावर पिंसिपल नंबर थी अब यह हमें क्या फार्ट है कि हमें बताता है नेवर आउट्शाइन या और मास्क शरी इसका मतलब हुआ कि हमारा जो भी गुरू है चाहि हमारे टीचेर्स है चाहि हुमारे पेरिंस है घॉम असली वाला गुट है जो अपक ला कस इचीन देता है या फिर घॉमकर डीव बीवर्प हिसके सामने कभी शाहा नहीं बनने का मतलब क्या हुआ अब ही कबार क्या होता है हम को किसी चीज के अंदर अपने master से जादा अपने teacher से जादा पता होता है मैं example देता अपने college के अपने college मेरे college के अंदर एक दोस्त था उसको हमेशा सब कुछ पता होता था अब क्या करता था हो उसको पहले बता था भाई आज ये subject पढ़ाने वाले topic पढ़ाने वाले तो गर से पढ़के आता हो इस चक्कर में उसको knowledge proper होता है तो अब teacher जो बुफ चीज पढ़ाता था उसके पास questions out of the box आते हैं क्योंकि पहले सी प्रिप्दरगर क्याता था कि मैडम ये क्या होगा ये क्या होगा वो क्या होता इस चक्कर में teacher को रखता भाई ये बन्ता शाना बन था अगर देखा जा तो internals में उस बच्चे को कभी number जादा नहीं बनते हैं और बहुत सारे ऐसे लोग होते थे जो कि सिर्फ teacher के चाप्लूस बनके रहते थे वो question नहीं कूछते थे सार जोड़ी बढ़ाते है सार बिल्कुल सही पीछे कुछ भी के लिए बर सामने सामने सार बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है बता रहा है कि आपको digital marketing कैसे कर लिए मुझको बनोगा सार ऐसा नहीं होता मैं आपको बताता हूं कि इस तरीके से होता है मैं अपने चोड़े तरीके रहो उनके सामने बोले लग जाओ सार मैं बताता हूं इस चप्छर में उनको लगेगा कि मैं arrogant हूं और at last मेरा ही नुक्सान होगा उनकी दिमाग में जो मेरी positioning थी वो खराब हो जाएगा कभी बार हम parents के साथ भी ऐसा कर जाते हैं हम भाई हम नई generation है हम बहुत सारी चीज़े अपने parents से ज्यादा आती है हम पेरी सामें चोड़े वाई नहीं बताता हूं बपाप आपको कुछ नहीं आता है मैं बताता हूं इस power principle वाली series के अंतर हम ऐसी चीज़ों के बारे में बात करने बाले है जो कि हर एक इंसान को बता होती है और उन चीज़ों को आप ध्यान दे तो हमारी life change हो सकते है कर लेना घंटी जरूर दो आजेना ठीकर वोसो बाय गुटनाइट शबागे रुटाफस